भारत सरकार ने विदेश में काम करने वाली भारतीय महिलाओं को मदद पहुंचाने के लिए एक बड़ा कदम उठाया है। इसके तहत भारत सरकार कामकाजी महिलाओं के लिए नौ देशों में वन स्टॉप सेंटर खोल रही है, जिसका उद्देश्य महिला विरोधी हिंसा से निपटना है। Bahrain, Kuwait, Oman, Qatar, UAE, Australia, Canada और सिंगापुर में एक एक वन स्टॉप सेंटर खोले जाएंगे। वहीं सऊदी अरब में ऐसे दो वन स्टॉप सेंटर खोले जाएंगे। विदेश में खोले जा रहे इन वन स्टॉप सेंटर को केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्रालय और विदेश मंत्रालय की ओर से सहयोग दिया जाएगा। वन स्टॉप सेंटर का मतलब है एक ऐसी व्यवस्था जहां हिंसा से पीड़ित कोई भी महिला सभी तरह की मदद एक ही छत के नीचे एक साथ पा सकती है। भारत सरकार ने वन स्टॉप सेंटर योजना एक अप्रैल 2015 को हिंसा से प्रभावित महिलाओं को मदद पहुंचाने के लिए लागू की थी, जिसे मुख्यतः sakhi के नाम से जाना जाता है। भारत में अभी भी करीब 700 वन स्टॉप सेंटर काम कर रहे हैं। एक महिला को किसी भी तरह की हिंसा झेलने पर तुरंत उसे कई तरह की मदद की ज़रूरत पड़ सकती है, जैसे मेडिकल सहायता, कानूनी सहायता, कई बार अस्थायी रूप से रहने के लिए स्थान, मानसिक और भावनात्मक सहयोग इत्यादि। जस्टिस उषा मेहरा कमीशन ने भी अपनी रिपोर्ट में ऐसे सेंटर स्थापित करने की ज़रूरतों पर जोर दिया था और इसी को ध्यान में रखते हुए केंद्र सरकार ने देश में वन स्टॉप सेंटर की शुरुआत की थी। अब विदेशों में भी भारतीयों की संख्या लगातार बढ़ रही है, इसलिए भारत सरकार ने नौ देशों की पहचान कर वहां भी वन स्टॉप सेंटर खोलने को मंजूरी दी है, क्योंकि यह सर्वविदित है कि विदेश में काफ़ी भारतीय महिलाएं काम करती हैं। इस दौरान कार्यस्थल पर महिलाओं के साथ होने वाले उत्पीड़न और हिंसा को दबा दिया जाता है। विदेश में होने के कारण ये महिलाएं भी अपने साथ हो रहे अत्याचारों को बर्दाश्त करती रहती हैं और कई बार महिलाएं विचित्र स्थिति में भी फंस जाती हैं। ऐसे में विदेश में काम करने वाली भारतीय महिलाओं को उच्चायोग दूतावास में खोले जा रहे वन स्टॉप सेंटर से बेहद मदद मिलेगी। वे इन केंद्रों पर सीधे मदद के लिए पहुंच सकती हैं। वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही इस योजना के बारे में आपका क्या सोचना है, क्या ज़मीनी स्तर पर ये योजना सफल होगी? अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें।